नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आप देख रहे हैं Indian terrace gardening art. आज के वीडियो का विषय बहुत इंटरेस्टिंग है। मेरी एक फॉलोअर फ्रेंड हैं और उन्होंने मुझसे कहा कि उनके घर में बागवानी को लेकर उनसे कुछ इस तरह प्रश्न किए जाते हैं कि मिट्टी की कीमत, गमले की कीमत या ग्रो बैग की कीमत, पेस्टिसाइड, सारा खर्चा मिला के आप जो ये इतना कर रही हैं बदले में रिटर्न कुछ भी नहीं मिलता या मिलता है तो बहुत थोड़ा मिलता है, तो ये बागवानी बहुत महंगा शौक़ है और निरर्थक है, करना ही नहीं चाहिए। और वो बेचारी हताश होकर उन्होंने मुझे एक लंबा सा कमेंट लिखा और मुझसे ये चाहा कि इस प्रश्न का जवाब मैं दूं, तो मैं ये उनके लिए ये वीडियो बना रही हूँ और मैं समझाती हूँ इसका जवाब। क्यों करना चाहिए बागवानी। यदि आप कोई खेत खरीदते हैं, उसमें फसल उगाते हैं, तो खेत की जो पहली बार हम कीमत अदा करते हैं, खेत हमेशा के लिए हो जाता है, पहली बार जो कीमत अदा करते हैं वो बहुत ज़्यादा होती है। उस हिसाब से तो हम उतना पैसा बैंक में जमा कर दें तो ब्याज ज़्यादा मिल जाता है, खेती में उतना नहीं मिलता। लेकिन फिर भी हम खेत खरीदते हैं क्योंकि खेती होना, आपके पास ज़मीन का टुकड़ा होना एक बड़ी बात है। ऐसे ही आप जो मिट्टी खरीदेंगे, गमले खरीदेंगे, ये एक बार का इन्वेस्टमेंट है। चलिए कि गमले टूट भी जाते हैं और ये बार बार इन्वेस्टमेंट होता है, लेकिन मिट्टी का एक बार के लिए कुछ खाद, कुछ चीज़ें खरीदनी पड़ेंगी। लेकिन आप जब कुल मिलाकर गार्डनिंग करेंगे तो ऐसा नहीं है कि गार्डनिंग में कुछ भी नहीं मिलता, रिटर्न मिलता है। और मैं आपको प्रत्यक्ष प्रमाण, मैं ये सारी बातें कर रही हूँ तो पीछे हार्वेस्टिंग चल रही है वीडियो में, आप देख रहे हैं, और आप मेरे चैनल में देखेंगे मैं हमेशा हार्वेस्टिंग दिखाती हूँ। रही बात कि अगर सब्जियाँ नहीं निकलती तो आपको थोड़ा सा सीखने की ज़रूरत है, आप सीख जाएंगे तो सब्जियां निकलेंगी। हाँ, हर बार हर फसल ऐसी बहुत सारी बम्पर फसल नहीं होती है, मैं मानती हूँ, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि मेरे जैसे इतना बड़ा गार्डन है तो मैं कुछ भी नहीं लेती हूँ। हाँ, मैंने तो बहुत खर्च किया है, लेकिन मैं एक लिंक और दूंगी अपने एक वीडियो का, जिसमें मैंने एक वीडियो ये बनाया है कि कम से कम खर्च में आप गार्डनिंग की शुरुआत कैसे करें। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगी और जब आप वो देख के शुरुआत करेंगे, मैं वो सारी बातें दोबारा रिपीट नहीं करना चाहती, आप वो देख के शुरुआत करेंगे तो कम खर्च में बागवानी शुरू करें, ट्रेनिंग लेते जाएं और करते जाएं। साथ में मैं एक और महत्वपूर्ण बात कहना चाहती हूँ कि बागवानी को लेकर इतने प्रश्न उत्तर हैं। हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम जानते हैं कि चाय नुकसान करती है, हम चाय पीते हैं, उस पर खर्च करते हैं जिसका कोई फ़ायदा नहीं, बस हमारी हॉबी है, हमारी जीभ का स्वाद है। हमें पता है घर में खाना सस्ता मिलता है, फिर भी हम होटलिंग करते हैं और जितना कि हमारा पंद्रह दिन का खाना हो जाए उतना बिल एक बार में दे आते हैं। और भी बहुत सारी हॉबीज़ होती हैं, हम ज्वेलरी पहनते हैं या पुरुषों का ले लें तो सिगरेट है, शराब है, और भी बहुत सारी आदतें हैं। बागवानी एक ऐसा शौक़ है जो आपको हेल्थ देता है, जो एक थेरेपी है, आपको हील करता है।
खुशी देता है, हरियाली देता है, वातावरण को शुद्ध करता है और साथ में निश्चित ही निश्चित ही सब्जियां भी देता है, भाजियां देता है। भले ही हर पौधा ना फले, लेकिन कुछ पौधे ज़रूर फलते हैं। तो क्यों बागवानी के प्रति, अच्छी चीज़ों के प्रति यह नकारात्मक रवैया क्यों? मैं ये इतना सारा प्रश्न, इतना सारा उत्तर दे रही हूँ। जो भी आपके घर के सदस्य इस तरह की बातें करते हैं उनको ये वीडियो ज़रूर आप शेयर करें और बताएं। बागवानी एक लाइफस्टाइल है, जैसे हम रोज़ नहाते धोते खर्च करते हैं, साबुन पे खर्च होता है, बिना साबुन के नहा लें, चलिए एक दिन छोड़ के एक दिन साबुन से नहा लें और पैसे बच जाएंगे। पर इस तरह गुणा भाग नहीं किया जाता। जो लोग इस तरह गुणा भाग करेंगे कि टोटल खर्चा इतना, सब्जी इतनी, तो वो कभी गार्डनिंग नहीं कर पाएंगे, और गार्डनिंग नहीं कर पाएंगे तो वो नेचर से नहीं जुड़ पाएंगे। जीवन जीने का एक सलीका है और ये वो सलीका है जो पॉजिटिव है। और अगर आप अपने जीवन का मूल्यांकन करेंगे तो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कितने काम हैं जो गैर ज़रूरी हैं। लोग खेलते हैं सारे तो एथलीट नहीं बन जाते। हम बहुत से ऐसे काम करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स इतने आते हैं, हम कुछ भी खरीद लाते हैं, कितनी चीज़ें हम खरीदते हैं, लेकिन हम उन पे कभी हिसाब नहीं करते। हाँ, मैं मानती हूँ कि मितव्ययिता एक अच्छा गुण है, चीज़ें खरीदते समय बैलेंस्ड होना चाहिए, ये भी बहुत अच्छा गुण है। लेकिन बागवानी एक ऐसा शौक है जो बर्बाद कर रहे हैं पैसे, ये थॉट गलत है। चलिए, सब्जी तो आप किचन में यूज़ करते हैं, हम जब गार्डन बनाते हैं और हम उसमें फूल पत्तियां उगाते हैं या हम बड़े वृक्ष उगाते हैं, छांव लेते हैं, तो फूल पत्तियां तो हम खाते भी नहीं हैं, बस हम अपनी आँखों को, अपने मन को, आपको पता है जितनी भी मानसिक समस्याएं होती हैं वो मन से ही क्रिएट होती हैं। मन को हील करना या मन का कोई कम काम कर लेना आपको संतुष्ट करता है, और जीवन में संतुष्ट होना या खुश होना ही तो हम कब से तलाश रहे हैं। क्या तलाश क्या है, सुखान्वेषी हैं हम तो। ह्यूमन बीइंग तो ह्यूमन बीइंग ही क्यों, हर व्यक्ति अपनी सुख और सुविधा तलाशता है। बागवानी उसका एक बड़ा जरिया है, आपको आपको संवेदनशील बनाती है गार्डनिंग या नेचर। मैं उसको केवल terrace gardening से ही नहीं जोड़ूंगी, ये हम ऐसे भी कह सकते हैं कि हमारे खेत में जगह है तो हम वहाँ पौधे लगाएं, हम पार्क में लगाएं, नहीं लगा सकते तो जो पौधे लगे हैं उन्हें डैमेज ना करें, और हम कम से कम उन्हें श्रद्धा की दृष्टि देखें, उनके मूल्य को समझें। ये एक प्रगति की ओर एक कदम है। बागवानी या नेचर से जुड़ना प्रगति की ओर, इंसानियत की ओर एक कदम है। और मुझे पता है जब भी आप कोई अच्छा काम करने चलते हैं तो उसमें बहुत सारे हर्डल आते हैं, आपको पकड़ कर खींचने वाले बहुत लोग मिल जाएंगे। इसलिए मेरी जो वो दोस्त हैं, मैं उनसे ये कहूँगी, घर में झगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, वो अपने जेब खर्च में से, अपने बजट में से कम से कम बजट लेकर कुल मिलाकर चार पांच गमले खरीदें और चैनल्स देख देख कर, आजकल तो यूट्यूब पे बहुत चैनल हैं, बहुत सारी क्लासेस हैं, वो देख देख कर आप पहले सीखें, ताकि आपके, आपको ये स्थिति ना आए कि आपने कुछ खर्च किया और आपको कुछ न मिला। ऐसा नहीं है। आप जब छत पर लगाएंगे बैंगन टमाटर तो आराम से हो ही जाते हैं। चलिए टमाटर बैंगन नहीं हुए तो पालक ज़रूर हो जाएगी, ठंड की सब्जी हो जाएगी, जो भी कुछ होगा। और नहीं होगा कुछ भी तो फ्लोरल लगाएं आप, फूल तो पक्का खिलेंगे ही, और जब फूल खिलेंगे तब तो पूरे घर को ही अच्छा लगेगा। मैं केवल इतना ही कह सकती हूँ कि गार्डनिंग एक जीने का तरीका है। जैसे कि हमारे यहाँ लोग हर तरह से जीते हैं, अपनी अपनी अपने अपने शौक़ होते हैं। किसी को रॉक क्लाइंब अच्छी लग रॉक क्लाइंबिंग अच्छी लगती है, कोई साइकिलिंग कर रहा है, कोई घर में बैठ के टीवी देख रहा है, तो कोई बागवानी कर रहा है। अब आप खुद गुणा भाग लगा लीजिए, खर्च तो सब जगह हो रहा है। हम टीवी का मनोरंजन के लिए टीवी का भी हम पैसा टीवी पे खर्च करते हैं इतना महंगा, फिर मंथली सब्सक्रिप्शन उसका देते हैं, एक थिएटर में फिल्म दिखाते हैं, तब ये प्रश्न क्यों नहीं आता कि हमने आज इतना खर्च कर दिया। मुझे मुझे लगता है मैं ये चैनल सिर्फ इसलिए चला रही हूँ कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा बागवानी से जुड़ें, और ये मुझे लगता है कि एक यज्ञ की तरह एक पवित्र कार्य है। और मेरी जितनी हिम्मत है, मैं जुनून से, पूरे जुनून से ये काम कर रही हूँ। मुझसे प्रभावित होकर अगर चार लोग भी ये करने लगते हैं, एक दिन जब आप घर की सब्जी खाएंगे, अपनी बगिया के नीचे कुर्सी डालकर बैठेंगे, तो आप महसूस करेंगे कि क्या होती है गार्डनिंग। और रही बात कि सब झूठा दिखाते हैं, कुछ लोगों को ये लगता है कि इस चैनल फेक होते हैं, तो मैं सच कहती हूँ, आप मुझे शुरू से देखिए, कोई क्यों फेक दिखाएगा और इतना सब फेक कैसे दिखा सकते हैं। आपको सब्जियां लगी दिख रही हैं, टूटती हुई दिख रही हैं, और इन दिनों इस साल तो मेरे यहाँ हर तीसरे दिन मैं सब्जी निकाल रही हूँ। हाँ, ये आपको कॉमन दिख रहा होगा कि लौकी, तोरई, बैंगन और लॉन्ग बीन, मिर्च, ये तीन चार सब्जियाँ ही हैं क्योंकि इनका ये सीज़न है। जैसे ही सीज़न जाएगा मैं फिर आपको टोकरी भर भर के दिखाऊंगी। तो उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा हो तो शेयर करें, इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लें।